दोस्तों, दुनिया में आलसी लोगों की कोई कमी नहीं है और इन्हीं आलसी लोगों ने option selling की एक स्ट्रेटजी बनाई है जिसका नाम है iron condor strategy. अब इस iron condor strategy को हम आलसी लोगों की स्ट्रेटजी क्यों कह रहे हैं? वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसके अंदर ना तो हमें बुलिश ट्रेंड की एनालिसिस करनी होती है, ना बेरिश ट्रेंड की एनालिसिस करनी होती है। हमें मतलब ही नहीं है मार्केट ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, जहां मर्जी जाए। हम तो एक रेंज डिफाइन कर लेते हैं कि मार्केट मैक्सिमम इस रेंज से लेकर इस रेंज के बीच में ही रहेगी और अगर इस बीच में एक्सपायर्ड अगर कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है तो हमें पूरा का पूरा पैसा मिल जाएगा option selling से। लेकिन iron condor तो हमने बहुत बार देखे, आज की वीडियो के अंदर नया क्या है? अब आज की वीडियो के अंदर नया ये है कि जो iron condor आपने पहले देखे है, ये iron condor उससे अलग है, क्योंकि इसके अंदर जब हम हेज करेंगे इसको, वो बहुत सस्ते में हेज करेंगे। पुराने iron condor या बेसिक iron condor जो आपने देखे उसमें बहुत महंगी हेजिंग होती है, तो वो हेजिंग बड़ी सस्ती करेंगे आज की वीडियो के अंदर, ताकि आपको मैक्सिमम प्रीमियम का बेनिफिट मिल सके। क्या ये iron condor कम मार्जिन के अंदर हो जाएगा? डेफिनेटली कम मार्जिन के अंदर ये iron condor हो जाएगा। option selling के अंदर जो आपको वाइड मार्जिन देना पड़ता है उससे भी दोस्तों आप बचेंगे, उसका बेनिफिट भी आपको इस iron condor में हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो अगर आपको सीखनी है स्ट्रेटेजी तो थोड़ा टाइम दोस्तों मैं लेता हूं, लेकिन चीज़ें जो है वो जेन्युइन तरीके से आपको सिखाने की कोशिश करता हूं, तो बने रहिए और iron condor ये यूनिक वाला सीखिए, अच्छे से समझिए। स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है Anmol Mittal. अच्छा, iron condor सीखने से पहले अपना एक स्कैल्पिंग वाला ट्रेड मैं आज के दिन आपको शेयर कर रहा हूँ। आप ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक ट्रेड लिया है जिसके अंदर लगभग सात हज़ार के आसपास का प्रॉफिट बुक करा है और सिर्फ दस मिनट लगे हैं मुझे ये ट्रेड लेने में। ये ट्रेड मैं दिखाना चाहता हूँ आपको एक बार। ये देखिए, ऑर्डर्स में आप देखेंगे तो मैंने नौ बज के सत्ताईस मिनट पर मैंने एक शॉर्ट करा, option selling करी है। और ये देखिए, सेंसेक्स की आज एक्सपायरी थी, अस्सी हज़ार चार सौ रुपये की जो पुट थी उसको दोस्तों मैंने शॉर्ट करा दस लॉट के ऊपर, और ये वन थर्टी नाइन लगभग एक सौ चालीस रुपये के आसपास था ये जब मैंने शॉर्ट करा। मेरा टारगेट होता है अमूमन फिफ्टी परसेंट, तो जैसे ही फिफ्टी परसेंट आ गया मैंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर ली। और ये जो ऊपर आप ऑर्डर देख रहे हैं जिसको कैंसिल किया गया, जैसे ही मैंने यहाँ पर ट्रेड डाला था, ट्रेड डालते ही दोस्तों मैंने यहाँ पर एक स्टॉप लॉस ऑर्डर डाल देता हूं मैं। तो ये मेरी हमेशा एक स्ट्रेटेजी होती है कि ट्रेड लेते ही option selling में पहला काम होता है स्टॉप लॉस डाल देना, और स्टॉप लॉस लग गया। एक दिन में एक से ज़्यादा ट्रेड मैं लेता नहीं हूँ, एक अकाउंट में मैं तीन चार अकाउंट मैनेज करता हूँ। तो ये एक अकाउंट है जिसका मैंने आपको दिखाया। दो अकाउंट दोस्तों और है जिनके अंदर अलग स्ट्रेटेजी चल रही है और कमाल की बात है वो दोनों भी प्रॉफिटेबल है आज के दिन में। तो कुल मिलाकर के मैं कह सकता हूँ ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का आज के दिन मैंने गेन करा है। लेकिन क्या एक्चुअली ऐसा होता है मार्केट में?
आप क्या करते हो, बीस हज़ार मैंने आज कमाए तो आप कैलकुलेट कर लेते हो बीस हज़ार ही एक दिन में कमा रहा है तो दस दिन में दो लाख कमा रहा है, बीस दिन में चार लाख कमा रहा है, या ट्रेडिंग में बहुत पैसा है। ऐसा नहीं होता। लॉस वाले दिन भी तो गिनो ना, कभी आज कमाया कल खोया, जरूरी तो थोड़ी ना है कि लगातार आपको पैसा मिलेगा। तो कुल मिलाकर के इतना पैसा नहीं मिलता है। आज बीस हज़ार कमाए, आप बीस से इसको मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। अब ये जो अकाउंट है, पर्टिकुलर अकाउंट है, ये बड़ा सेफ अकाउंट है, इसमें ड्रॉ डाउन में जल्दी से आने नहीं देता। बाकी मार्केट की रिस्पेक्ट तो दोस्तों करेंगे ही। तो काफ़ी लोग ये कहते हैं सर खुद तो ट्रेडिंग करते नहीं, यूट्यूब पर आ जाते हो और चीज़ें बता देते हो। तो वो एक बार मैं कंसोल दिखाता हूँ आपको, रिपोर्ट्स दिखाता हूँ। तो ये देखिए पीएनएल दिखाता हूँ, ये देखिए फ्यूचर एंड ऑप्शंस, एक सेकेंड, ये मैंने सिर्फ एक महीने का दिखा दिया, अभी मैं आपको पूरा दिखाता हूँ ये। अब ये जो अकाउंट है इसमें ट्रेडिंग देखिए, मैं इस साल जनवरी से दिखा रहा हूँ, लेकिन ये अकाउंट में मेरे ख्याल से अप्रैल से हमने स्टार्ट करा था। देखिए ये अकाउंट मैंने नया खोला था, मेरी मदर के नाम से ये अकाउंट है। इसमें बेसिकली क्या करा था हमने, टैक्स बचाने के लिए, गवर्नमेंट के टैक्सेस बचाने के लिए, ताकि मम्मी को भी जो रिबेट मिलती है टैक्स की उसका बेनिफिट उठा सके, तो उनका अकाउंट हमने खुलवाया था। तो बहुत लीगल तरीका है ये टैक्स बचाने का, कोई लीगल तरीका नहीं है। और इसके अंदर देखिए अप्रैल से शुरुआत करी थी, एवरी मंथ आप देखेंगे बहुत सारे ट्रेड लिए गए हैं और हर महीने हम मार्केट के अंदर प्रॉफिटेबल है। कोई महीना ऐसा नहीं गया कि हमने पैसा नहीं कमाया। तो कॉन्टिन्यूसली हम मार्केट में प्रॉफिटेबल है। टोटल रियलाइज आप प्रॉफिट देख सकते हैं और इसमें देखिए चार्जेस एंड टैक्सेस आप मार्केट के अंदर देख सकते हैं। कुल मिलाकर के दोस्तों मार्केट के अंदर ये रहा है। तो अब अगर हम बात करें तो कितना इन पाँच छः महीनों में कितना पैसा कमाया, ऑलमोस्ट टेन परसेंट कमा चुके हैं। तो दस परसेंट कमा चुके हैं। और अगर हम एक साल का टारगेट लेकर के चले तो बीस परसेंट के आसपास अगर आ जाता है, साथ में ये जितना भी फंड है लिक्विड भी इसमें रखा है, छः परसेंट वहाँ से मिल जाएगा, छब्बीस परसेंट का रिटर्न बहुत शानदार रिटर्न होता है, कोई खराबी नहीं है। बाकी मेरी तीस परसेंट का टारगेट रहता है, तीस परसेंट मिल जाए एक साल के अंदर तो मोर देन इनफ है। तो ये दोस्तों रहा स्टेटमेंट। ये दिखाने की जरूरत इसलिए पड़ती है, हमारे नए दोस्त जो आते हैं तो विश्वास नहीं करते कि हम ट्रेड भी करते हैं, तो ट्रेड करते हैं दोस्तों, तो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। चलिए अपने टॉपिक के ऊपर वापस आते हैं और बात करते हैं iron condor की, ठीक है ना। तो ये iron condor दूसरे iron condor से अलग है। तो सबसे पहले iron condor बनाने के लिए जिस भी इंडेक्स के ऊपर आप iron condor बना रहे हो तो उसकी एक रेंज आपको डिफाइन करनी है कि इस रेंज से लेकर इस रेंज के अंदर ये पर्टिकुलर इंडेक्स रहने की एक हाई प्रोबेबिलिटी है। तो प्रोबेबिलिटी के ऊपर काम करेंगे। तो इसके लिए मैंने आपको एक तरीका बताया था, बड़ा सिंपल सा तरीका है, जिसके अंदर हम एक, एक इंडिकेटर लेते हैं जिसका नाम है एटीआर। तो यहाँ देखिए मैंने एटीआर लिया हुआ है। एटीआर लेने का तरीका देखिए यहाँ से है, ये FYERS का ट्रेडिंग अकाउंट मैंने ओपन करा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम इंडिकेटर वाले सेक्शन में आते हैं और यहाँ देखिए मैं लिखूंगा एटीआर यानी एवरेज ट्रू रेंज। तो एवरेज ट्रू रेंज मैंने यहाँ पर लगा ली। उसके बाद टाइम फ्रेम जिस भी टाइम फ्रेम का आपको iron condor बनाना है, तो ये जो iron condor है मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इसको वीकली पर ही बना सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर हेजिंग कॉस्ट कम होती है। वो कैसे कम होगी जरा समझेंगे। तो सबसे पहले आपने मंथली टाइम फ्रेम लगाया और जिस भी इंडेक्स पर आप आ रहे हो उसकी आपने एक रेंज डिसाइड कर ली। जैसे कि देखिए फिलहाल अगर हम यहाँ पर देख रहे हैं तो इसकी रेंज निफ्टी की हज़ार से लेकर बारह सौ के आसपास रहती है। तो मैं हज़ार बारह सौ के आसपास की एक रेंज बना सकता हूँ ताकि आ, मुझे उस रेंज के अंदर अगर मार्केट रहता है तो मैं प्रॉफिटेबल मार्केट के अंदर हो जाऊँ। तो ये बारह सौ के आसपास की रेंज में डिफाइन कर रहा हूँ और ये रेंज कब से लेकर कब तक चल रही है, लगभग एक डेढ़ साल से ये रेंज चल रही है, ठीक है ना। तो हज़ार बारह सौ के आसपास की रेंज यहाँ पर बना करके देखेंगे कि क्या रिजल्ट आता है। तो हमें रेंज मिल गई। अब हम आते हैं iron condor हम कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं सेंसिबल में आपको दिखाता हूं कि iron condor बनेगा कैसे। देन उसके बाद मैं सिमुलेटर पर आपको लाइव दिखाऊंगा कि किस तरीके से iron condor चल रहा है, प्रॉफिट एंड लॉसेस दिखाई दे रहे हैं। साथ में एक एग्जांपल हम लेंगे दोस्तों, जून दो हज़ार चौबीस को इलेक्शन के रिजल्ट आए थे, सेंटर के जो इलेक्शन थे उसके रिजल्ट आए थे, जिसमें निफ्टी छः सात आठ परसेंट तक नीचे आ गया था। तो उस कंडीशन के अंदर हमारे iron condor ने कैसा परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस दिया। परफॉर्मेंस का मतलब ये क्या है कि हमें तो पैसा तब मिलेगा जब मार्केट यहाँ रुका रहेगा iron condor में, ठीक है ना। तो अगर मार्केट अपोजिट डायरेक्शन मतलब रेंज को ब्रेक कर रहा है iron condor की, तो हम क्या कर रहे हैं, मतलब उसमें कितना लॉस हमें हो रहा है, तो वो दोस्तों समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, build a new custom strategy, एक स्ट्रैटेजी हम बनाएंगे और इसके ऊपर जाते हैं। तो सबसे पहले हम एक महीने वाली एक्सपायरी सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे कि देखिए 28 नवंबर लगभग 40 दिन के आसपास ये एक्सपायरी के बचे हैं, तो ये वाली सिलेक्ट कर लेंगे। मंथ एंड की एक्सपायरी सिलेक्ट करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट है क्योंकि उसमें लिक्विडिटी होती है। दैट्स वाई रीजन मैंने ये सिलेक्ट करा है। तो अभी देखिए मार्केट कहाँ चल रहा है, ऑलमोस्ट मार्केट चल रहा है चौबीस हज़ार नौ सौ के आसपास, ठीक है। तो 1200 पॉइंट आगे चले तो हमारे पास एक रेंज आती है छब्बीस हज़ार की। तो छब्बीस हज़ार एक अच्छा रेजिस्टेंस है, तो इस रेजिस्टेंस को आ, करते हैं प्ले। छब्बीस हज़ार वाली जो कॉल है वो चल रही है सौ रुपये की, तो इसको क्या करते हैं हम शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो जब हमने कॉल शॉर्ट कर दी छब्बीस हज़ार वाली, तो हमें इसका प्रीमियम मिलेगा ढाई हज़ार रुपये। फंड नीडेड है ऑलमोस्ट पचास हज़ार। तो अगर मार्केट छब्बीस हज़ार के अंडर में रहती है एक्सपायरी तक, अगले चालीस दिन में एक्सपायरी है, जिसकी हाई प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी कितने परसेंटेज है, परसेंटेज अगर 84% चांसेस है कि मार्केट छब्बीस हज़ार के नीचे रहेगी। तो अगर हम यहाँ देखें ढाई हज़ार हमें मिलेंगे, ठीक है। अब एक रेंज हम दूसरी वाली भी बनाते हैं बारह सौ पॉइंट नीचे। तो अगर मैं ये चौबीस हज़ार आठ सौ में बारह सौ पॉइंट हटा दूं तो ऑलमोस्ट तेईस हज़ार पाँच सौ छः सौ बनेंगे, है ना। तो वो देखते हैं एक बार, तेईस पाँच सौ छः सौ।
हाँ ये लगा लेते हैं, ये अच्छा आ, इसके अंदर थोड़ी प्रॉब्लम भी होगी, बहुत अच्छा सपोर्ट का काम भी करेगा ये, राउंड फिगर वाला है। तो तेईस हज़ार पाँच सौ। अब क्या हुआ, एक रेंज बन गई है। अभी देखिए ब्रेक इवन आपका आ रहा है, तो तेईस हज़ार पाँच सौ से लेकर छब्बीस हज़ार तक अगर निफ्टी रहता है आगे आने वाले चालीस दिनों के अंदर, तो मुझे ये चार हज़ार एक सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट आएगा और इस स्ट्रेटजी को बनाने में मुझे साठ पैंसठ हज़ार रुपये लगेंगे। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम है मैक्स लॉस अनलिमिटेड। अनलिमिटेड का मतलब क्या है, अनलिमिटेड का मतलब दोस्तों यही है, जैसे कि देखिए मैं इसको जूम आउट करता हूँ, अगर मार्केट जो हम सोच रहे हैं कि छब्बीस हज़ार से लेकर तेईस हज़ार पाँच सौ के बीच में मार्केट रहेगा, अगर नहीं रहता है तो क्या, तो क्या होगा? अगर मार्केट उससे नीचे चला गया हज़ार पॉइंट तो, या मार्केट उससे ऊपर हज़ार पॉइंट चला गया तो, तो क्या होगा? तो अनलिमिटेड लॉस का पोटेंशियल है, यानी अपनी रेंज से बाहर जितना मार्केट जाएगा उतना ज़्यादा आपको नुकसान होता चले जाएगा, जितना गिरता चले जाएगा उतना ज़्यादा नुकसान, जितना बढ़ता चले जाएगा उतना ज़्यादा नुकसान। तो हम iron condor में बेसिकली क्या करते हैं, जो हमारी बेसिक स्ट्रेटजी है उसके अंदर हम क्या करते हैं, उसके अंदर हम क्या करते हैं प्रोटेक्शन के लिए, जैसे कि देखिए ये तेईस हज़ार पाँच सौ वाली बेची जिसमें चौंसठ रुपये सिक्सटी फोर रुपीज़ हमें प्रीमियम मिल रहा है, तो हम क्या करते हैं टू हंड्रेड रुपीज़ नीचे जाके, यानी देखिए पचास रुपये की ये मिल रही है, तो इसको बाय कर लेते हैं। तो इसमें क्या हुआ, जैसे हमने बाय कर लिया, अब हमें प्रीमियम तो कम मिलेगा। अब देखिए कितना प्रीमियम बचा, पचास यहाँ दे दिया, चौंसठ पैंसठ यहाँ मिल रहा है, पंद्रह रुपये ही तो बचे, तो पंद्रह रुपये ही बचे, ज़्यादा पैसे नहीं बचे, लेकिन हमें एक प्रोटेक्शन मिल जाती है। ये हमारी ऑर्डिनरी स्ट्रेटजी है। अभी मैं अपनी वाली बताऊंगा कि कैसे करेंगे। तो ये कर लिया, दूसरी साइड भी हम क्या करेंगे, एक प्रोटेक्शन लेंगे। तो ये देखिए सौ रुपये का हमने यहाँ बेचा है, दो सौ पॉइंट नीचे देखिए पैंसठ रुपये वाली एक बाय कर लेते हैं प्रोटेक्शन के लिए। अब ये दोस्तों हमारी बन गई iron condor strategy. Basically iron condor हम इसको कहते हैं। अब इसके अंदर एक रेंज डिफाइंड है। अब इसमें देखिए मैक्स लॉस आपका डिसाइड हो गया कि आपको तीन हज़ार सात सौ रुपये से ज़्यादा नुकसान नहीं हो सकता, और इसमें मैक्स प्रॉफिट भी डिसाइड हो गया, बारह सौ ज़्यादा प्रॉफिट आपको नहीं मिल सकता। अब फंड नीडेड देखिए तीस पैंतीस हज़ार रुपये अगर आपके पास होंगे तो ये स्ट्रेटेजी बन जाएगी, ठीक है ना, दो लैग है। अब इसके अंदर देखिए प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम बेसिकली है तो कुछ नहीं, प्रॉब्लम सिर्फ यही है कि हमें जहाँ चार हज़ार रुपये मिल रहा था ना, वो चार हज़ार रुपये के सिर्फ पता है क्या रह गए, बारह सौ रुपये रह गए। यानी जो हैजिंग कॉस्ट है ना हमारी, जो हमने ये दूर की बाय करी है, वो हमें बड़ी भारी पड़ रही है, वो ज़्यादा कॉस्टिंग आ रही है, हालांकि प्रोटेक्शन भी मिल रही है। तो क्या हम जो ये बाय कर रहे हैं, क्या हम इसको सस्ते में कर सकते हैं? क्या हम iron condor जैसी ही स्ट्रेटजी बना सकते हैं मार्केट के अंदर जिसके अंदर रिस्क भी अनलिमिटेड ना हो? तो वो दोस्तों हम करेंगे आज की वीडियो में। तो वो दोस्तों कैसे बनेगी जरा देखते हैं। सबसे पहले ये बाय हटा देते दोनों साइड का, हमें चाहिए ही नहीं।
वापस अनलिमिटेड नुकसान पर आ जाते हैं। देखिए वापस आगे अनलिमिटेड लॉस, मैक्स प्रॉफिट चार हज़ार एक सौ पच्चीस। अब हमें यह पता है कि हमें हैजिंग कॉस्ट महंगी पड़ रही है, लेकिन हैजिंग तो करनी पड़ेगी ना, क्योंकि मार्केट का कोई ईमान धर्म नहीं होता। मेरे हिसाब से मेरा हमेशा एक डायलॉग है कि मार्केट का कोई ईमान धर्म नहीं है, मार्केट जब चाहे जो चाहे वो कर सकती है, कॉम्प्रोमाइज़ आपको ही करना है, नहीं करोगे तो नुकसान आ जाएगा, और जितनी जल्दी कर लोगे उतना ज़्यादा बेटर है, है ना। तो जिस तरीके से बीवी को कोई नहीं समझ पाया, उसी तरीके से मार्केट को भी कोई समझ नहीं पाया। सिर्फ हम फॉलो कर सकते हैं मार्केट को, कब करेगी क्या करेगी मार्केट, वो मार्केट को पता है। चलिए अब एक काम करते हैं, अट्ठाईस नवंबर वाली तो हमें महंगी पड़ रही है हैजिंग, लेकिन हम ये भूल जाते हैं हमारे पास वीकली एक्सपायरी भी अवेलेबल है। बैंक निफ्टी की बंद हो गई, कोई बात नहीं, निफ्टी की तो है ना, सेंसेक्स की तो है ना, तो निफ्टी की एक बार देखते हैं। तो निफ्टी की अगर हम देखें, एक वीकली एक्सपायरी उठा लेते हैं हम। अभी देखिए इस ये जो हमारी मंथली वाली एक्सपायरी जिस पे हमने ट्रेड बनाया, उससे पहले आपको एक दो तीन चार पाँच, पाँच एक्सपायर एक्सपायरीज मिल रही है जो वीकली एक्सपायरी है। तो इन वीकली एक्सपायरी में हम क्या करते हैं, सबसे पहली वाली जो एक्सपायरी है ये वाली जो छः दिन बाद एक्सपायर्ड होने वाली है, सबसे पहले हम इसमें एक हैज बनाते हैं। तो हमने क्या करा था, छब्बीस हजार वाली क्या बेची थी, छब्बीस हजार वाली हमने कॉल बेची थी। तो छब्बीस हजार वाली देखते हैं यहाँ पर कितने रुपए की आ रही है वो देखते हैं। अब देखिए एक रुपये पैंसठ पैसे की आ रही है ये, सिर्फ कितने की आ रही है, एक रुपये पैंसठ पैसे। तो मैं इसको बाय कर लेता हूँ, वहाँ शॉर्ट करी थी, यहाँ बाय हो जाएगा। तो बाय हो जाएगा तो क्या हो जाएगा इससे, इससे आपको एक प्रोटेक्शन मिल गई कि एक हफ्ते के अंदर मार्केट अगर छब्बीस हजार से ऊपर जा रही है, आपको एक हफ्ते की प्रोटेक्शन मिली, ज़्यादा नहीं मिली। वहाँ मिल आपको चालीस दिन की रही थी, लेकिन ये देखें ना इसकी कीमत क्या है, कुछ भी नहीं, एक रुपया पैंसठ पैसे ही तो है, और हैज भी हो गया। अब हमारा ग्राफ देखिए, ग्राफ कैसा बना, आप देखिए यहाँ पर अनलिमिटेड का जो नुकसान था उसकी जगह एक कौन बन गया यहाँ पर देखिए, है ना, तो ट्रायंगल बन गया कि अब आपको अनलिमिटेड नुकसान नहीं होगा, चाहे मार्केट बीस परसेंट अगले दिन भाग जाए, ठीक है ना। चलिए हमने तेईस हजार पाँच सौ वाली एक बेची थी, अब देखते हैं तेईस हजार पाँच सौ वाली कितने की चल रही है, तीन रुपया पिछहत्तर पैसे की चल रही है, है ना, कम होगी ना हैजिंग। तो ये देखिए कुल मिलाकर हम क्या करते हैं, अब यहाँ पर बाय कर लेते हैं। अब हमारा जो अनलिमिटेड नुकसान है, मैक्स लॉस अब आपका सिर्फ रह गया आठ हजार एक सौ सत्तर रुपया। मैक्स प्रॉफिट आपको जो दिखा रहा है ये आगे की तरफ से दिखा रहा है, आप इसको इग्नोर करिए।
आपको ये पता है कि चार हज़ार रुपये का आपको प्रीमियम मिलना था, अब उन चार हज़ार में, में से थोड़ा सा आपने इनको दे दिया बाय करने में। अब ये प्रोटेक्शन देंगे सिर्फ आपको एक हफ्ते की, उससे ज़्यादा नहीं देंगे। तो जब एक हफ्ता हो जाए और आपको लगे कि मार्केट मिडल में है, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल नहीं हुई है, तो अगले हफ्ते की एक रुपये दो तीन रुपये वाली दोबारा बाय करनी पड़ेगी। तो हर हफ्ते आपको ये काम करना पड़ेगा। ये वाले ज़ीरो होते रहेंगे, ये प्रोटेक्शन ज़ीरो होती रहेंगी और अगले हफ्ते की प्रोटेक्शन आपको लेनी पड़ेगी। लेकिन हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखिए, हर बार मार्केट साइडवेज नहीं होता या हर बार मार्केट एक रेंज में नहीं रहता है। मार्केट वॉलेटाइल भी होगा, बीच बीच में रेंज को तोड़ेगा भी, कभी ना कभी ऐसा दिन ज़रूर आएगा। तो अपना स्टॉप लॉस डिसाइड रखिए कि आपको इस स्ट्रेटजी में देखिए चार हज़ार रुपये का प्रीमियम मिलना था, मान लेते हैं हज़ार रुपये की कॉस्टिंग आपकी ये हेजिंग की लग गई या दो हज़ार रुपये लग गई, तो आपको दो हज़ार रुपये का मिलना है प्रीमियम। अब इस दो हज़ार रुपये के प्रीमियम के लिए आप मैक्सिमम कितना लॉस लेने के लिए तैयार हैं? तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि दो हज़ार का प्रीमियम अगर आपको मिल रहा है तो दो हज़ार कम से कम अपना एक मैक्स लॉस डिसाइड कर लो कि भाई दो हज़ार रुपये अगर कभी भी नुकसान हो जाएगा मुझे इस स्ट्रेटेजी में तो मैं स्ट्रेटेजी बंद कर दूंगा, फिर अगले महीने सोचेंगे क्या करना है, है ना। तो इस तरीके से हम अपना रिस्क मैनेज कर सकते हैं। अब इसके अंदर देखिए विनिंग प्रोबेबिलिटी वो उस हिसाब से नहीं दिखा रहा है आपको, ये हमेशा खराब दिखाएगा। कैलेंडर स्प्रेड बन गई है दो साइड के, तो ये कुछ खराब सा ही दिखाएगा। लेकिन फंड नीड आपको छत्तीस हज़ार है, तो मैक्सिमम मान लीजिए चालीस हज़ार रुपये में स्ट्रेटेजी बन जाएगी। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है कि बीस नवंबर के बाद लॉट साइज बढ़ जाएंगे, तो अगर लॉट साइज बढ़ जाएंगे तो ऑब्वियसली आपके प्रॉफिट्स भी उतने ही बढ़ेंगे। यानी जहां चार हज़ार मिल रहा था फिर वो आठ हज़ार दस हज़ार होगा, तो परसेंटेज टर्म में कोई खास फर्क नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, फिर आपको कैपिटल जो है वो साठ सत्तर हज़ार रुपये या एक लाख मान लीजिए, एक लाख के आसपास चाहिए होगी। फिलहाल इतने में स्ट्रेटजी बन जाती है। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये काम हो गया। अब एक काम करते हैं, सिमुलेटर पर जाते हैं, इस स्ट्रेटजी को बनाते हैं और देखते हैं ये चलती कैसे है स्ट्रेटजी और कैसे हम अगली अगली हम वीकली वाली हम बाय करते हैं या सेल करते हैं, उसको एक बार देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आ गया हूँ स्टॉक मोक पर और यहाँ पर हम सिमुलेशन कर सकते हैं। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है और मैं आपको ना तो सजेस्ट कर रहा हूँ स्टॉक मोक आपको यूज़ करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो कोई प्रमोशनल वीडियो आप इसको मत मानना। हमारी कोई डील नहीं हुई है स्टॉक मोक के साथ कि मैं कोई प्रमोशनल वीडियो आपको दूँ। अब चलिए एक स्ट्रेटजी बनाते हैं, जैसे कि हम बनाते हैं आ, अगस्त का जो ये लास्ट एक्सपायरी हुई थी ना, एक्सपायर्ड होने के बाद, तो फ्राइडे वाले दिन तीस तारीख को मान लेते हैं हम बैठे हैं और तीस तारीख को हम ये अपना iron condor बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो हम ये चाहते हैं कि हम एक रेंज हमने डिफाइन कर ली, हज़ार बारह सौ पॉइंट के आसपास निफ्टी का मोमेंटम रहता है, तो उसके हिसाब से बनाते हैं। तो हम बैठे हैं तीस अगस्त को, यानी मंथ एंड में, अगस्त के एंड में। तो अगले महीने की हम एक स्ट्रेटजी बनाते हैं, वो भी मंथ एंड की। तो अगस्त के बाद आता है सितंबर।
सितंबर की आखिरी एक्सपायरी है 26 सितंबर की, तो ज़्यादा नहीं 27 दिन बाद की एक्सपायरी हम ये बना रहे हैं। तो 26 सितंबर वाली हमने कॉन्ट्रैक्ट सेलेक्ट कर लिया। मार्केट इस टाइम चल रही थी स्पॉट प्राइस देखिए पच्चीस हज़ार दो सौ, तो हज़ार पॉइंट ऊपर का मतलब ये है कि छब्बीस हज़ार दो सौ की हम एक कॉल बेच देते हैं, ठीक है। तो हम आगे देखिए छब्बीस हज़ार दो सौ की एक कॉल हम बेचेंगे तो थर्टी सेवन रुपीज़ की चल रही है। ये बाय हो गई गलती से, एक सेकेंड, ये बाय वाला रिमूव करते हैं, ठीक है। अब ये बन गई है दोस्तों छब्बीस हज़ार दो सौ, तो यानी मार्केट छब्बीस हज़ार दो सौ के अंडर में एक्सपायर होती है छब्बीस सितंबर तक, तो हमें ये पैसा मिल जाएगा, ठीक है, नौ सौ तेईस रुपये। अब एक काम करते हैं, पुट भी बेचते हैं, और पुट भी वही हज़ार पॉइंट नीचे, तो चौबीस हज़ार दो सौ के आसपास देखते हैं या चौबीस हज़ार के आसपास देखते हैं, जो बेटर लगेगी। तो देखिए पुट की थोड़ी ना प्राइस प्रीमियम ज़्यादा आ रहे हैं, तो थोड़ा सा सेफ एंड चौबीस हज़ार वाली राउंड फिगर में बेच देते हैं, ठीक है। तो साढ़े तीन परसेंट का ये प्रॉफिट आपको दिख रहा है। इसमें मैक्स आपको प्रॉफिट आएगा कितना, दो हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। अब ये एक लॉट के ऊपर काम हो रहा है, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट 81% है, यानी 81% चांसेस है आप यहाँ से पैसा बनाएंगे। <coughs> तो अब एक काम करते हैं, प्रोटेक्शन लेते हैं। प्रोटेक्शन कैसे लेंगे, सेम एक्सपायरी की नहीं लेंगे, वीकली एक्सपायरी पर आएंगे। तो सबसे लेटेस्ट जो वीकली एक्सपायरी है वो होने वाली है फाइव सितंबर को, ठीक है ना, टीचर डे वाले दिन। और टीचर डे टीचर डे वाले दिन दोस्तों मैं पैदा हुआ था, यानी फाइव सितंबर को मेरा जन्म हुआ था 1993, रात को दो बजे दो पैंतीस पर। और मम्मी पापा कहते हैं उस दिन बहुत बारिश थी, तो तेरा पैदा होना बड़ा मुश्किल था, और उस टाइम कोई ख़ास व्हीकल वगैरह भी नहीं थे। तो ये दोस्तों एक्सपायरी है, ज़रा चेक करते हैं। तो फाइव सितंबर सबसे पहले हमने बेची थी छब्बीस हज़ार दो सौ की, है ना, तो उसकी प्रोटेक्शन लेते हैं। तो छब्बीस हज़ार दो सौ वाली जो कॉल आ रही है वीकली एक्सपायरी में, मात्र डेढ़ रुपये की आ रही है, एक रुपया चालीस पैसे, बस इतनी ही तो है। तो इसको बाय करते हैं, ठीक है, और अनलिमिटेड लॉस से हम बच जाएंगे एक हफ्ते के लिए एटलीस्ट। फिर हम आते हैं चौबीस हज़ार थ्री पॉइंट सेवन, तो इसको बाय करते हैं। चलिए दोनों प्रोटेक्शन ले ली। अब आपका मैक्सिमम लॉस डिफाइंड हो गया पाँच हज़ार नौ सौ, मैक्सिमम लॉस है, तो अनलिमिटेड लॉस से हम बच गए। नेट क्रेडिट अभी भी देखिए दो हज़ार पे है, लेकिन एक हफ्ते के लिए।
और एस्टिमेटेड जो मार्जिन है वो रह गया है, आप ये देखिए सिर्फ तैंतीस हज़ार रुपये। तो पैंतीस हज़ार मान लीजिए मैक्स टू मैक्स। अब इसको दोस्तों बढ़ाते हैं, तो आधे घंटे हमने आगे बढ़ाया तो पच्चीस रुपये का नुकसान आ रहा है, कोई बात नहीं। और स्पॉट प्राइस भी देखना, पच्चीस हज़ार दो सौ पे हमने स्ट्रेटजी बनाई थी, पच्चीस हज़ार दो सौ के आसपास। तो अब एक दिन इसको आगे बढ़ाते देखते क्या रहता है। जब हमने एक दिन आगे बढ़ाया, अब हमें कुछ प्रीमियम मिल रहा है जो एक सौ आठ रुपये का है। और इसको और आगे बढ़ाते हैं, दो सौ पंद्रह रुपये हमें मिल रहे हैं। अब देखिए मार्केट थोड़ा सा ऊपर नीचे हुआ है, ठीक है ना, लेकिन ज़्यादा नहीं, सौ पॉइंट ऊपर नीचे हुआ है, लगभग मार्केट वही है। तीन सौ चालीस रुपये अभी हमारे पास आ रहे हैं और मेरे ख्याल से एक्सपायर्ड हो गया कॉन्ट्रैक्ट। ये देखिए आखिरी दिन है वीकली एक्सपायरी का। अब देखिए वीकली एक्सपायरी हो गई है और चार सौ तीस रुपये का प्रीमियम आप कमा चुके हो। और जो प्रोटेक्शन आपने ली थी ना एक रुपये की, वो तीन रुपये वाली, अब वो ज़ीरो हो गई है। अब आपको क्या करना है, अब अगली एक्सपायरी पर हम आएंगे, वीकली एक्सपायरी यानी बारह सितंबर को, फिर हमें प्रोटेक्शन लेनी है। और वही प्रोटेक्शन छब्बीस हज़ार दो सौ वाली अगर हम देखें तो देखिए एक रुपया साठ पैसे की चल रही है, बहुत सस्ती प्रोटेक्शन है, तो इसको बाय करते हैं। चलिए, और फिर चौबीस हज़ार वाली देखते हैं, चौबीस हज़ार वाली कितने की चल रही है। चौबीस हज़ार वाली तीन रुपये नब्बे पैसे, लगभग चार रुपये के आसपास की प्रोटेक्शन है, ये बाय कर लेते हैं। चलिए अब देखते हैं, अब देखिए नेट क्रेडिट आपका और कम हो गया है क्योंकि आपने नई ले ली है ना, तो अब बढ़ाते एक दिन आगे। एक सेकंड, ये कह रहा पुरानी पोजीशन बंद करो पहले, तो ये पुरानी पोजीशन बंद कर देते हैं। चलो जी बंद हो गई, बढ़ो जी आगे। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए मार्केट जो है वो नीचे गिरा है, जब मार्केट नीचे गिरा उसकी वजह से अब आपका पेनल थोड़ा सा लॉस में आ गया, कोई बात नहीं, और आगे बढ़ाते हैं। अब वापस मार्केट ऊपर आ गया, थोड़ा हम प्रॉफिट में आ गए। अब देखिए नौ सौ तीस रुपये आ गया, नेट आपको मिलना कितना था, उन्नीस सौ रुपये, उन्नीस सौ में से हज़ार रुपये तो आपके पास आ ही रहा है, तो आधा प्रॉफिट आप ऑलरेडी कमा चुके हो मार्केट में। और बढ़ा और बढ़ाते आगे और देखते हैं। अब देखिए अब क्या हुआ, मार्केट में एक एक्सपायरी और ख़त्म हो गई है, हज़ार रुपये आपके पास प्रॉफिट आ रहा है। तो अगर आप हज़ार रुपये प्रॉफिट लेकर के संतुष्ट हो, मतलब पैंतीस हज़ार में से हज़ार रुपये प्रॉफिट मतलब तीन परसेंट हो गया पंद्रह दिन के अंदर, तो अगर आप संतुष्ट हो तो आप पूरी स्ट्रेटेजी अपनी बंद करके बाहर हो सकते हो। अगर आपको आप चाहते हो कि नहीं जी और प्ले करना है तो और करके देख लेते हैं। तो एक काम करते हैं, अब उन्नीस सितंबर वाली एक काम करते हैं, प्रोटेक्शन लेते हैं। अब हम आएंगे छब्बीस हज़ार दो सौ वाली तीन रुपये नब्बे पैसे की मिल रही है, ठीक है। और हम देखते हैं चौबीस हज़ार वाली सात रुपये तीन पैसे की मिल रही है, थोड़ी महंगी मिल रही है अब, थोड़ी सी वॉलेटिलिटी बढ़ी है शायद इसलिए हो सकता है। और ये दो स्ट्रेटजी हम हटाएंगे मार्केट से। ये देखिए ये दो वाले कॉन्ट्रैक्ट हम क्लोज कर देंगे, एग्जिट कर देंगे, भाई हमारा इनका काम हो गया। कितने रुपए लगे इनमें, बत्तीस रुपये, नब्बे रुपये, सैंतीस रुपये, है ना, इतना ही तो लगा, कोई खास नहीं है। तो अब इसको बढ़ाते हैं आगे। अब देखिए ग्यारह सौ प्रॉफिट आ रहा है, बारह सौ आ रहा है, बढ़ाते इसको आगे, चौदह सौ आ रहा है। अभी देखिए नेट क्रेडिट आपको मिलना सत्रह सौ रुपये था, सत्रह सौ रुपये में से चौदह सौ रुपये आपके पास आ रहे हैं, तो और एक्सटेंड करने की ज़रूरत है ही नहीं, इसको बुक करो, ख़त्म करो। चार परसेंट के आसपास प्रॉफिट आ ही चुका है, बात समझ रहे हैं, चार परसेंट ऑलरेडी आ चुका है, तो हमारी प्रोटेक्शन भी होगी और हमारा iron condor भी बन गया। तो समझ में आ गया किस तरीके से ये वाला काम करता है, क्लियर है। अब यहाँ पर यह समझने की ज़रूरत है, अभी तो मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल नहीं हुआ, थोड़ा ऊपर गया थोड़ा नीचे गया तो प्रीमियम आपको मिल गया, लेकिन कभी तो मार्केट वोलेटाइल करेगा, तो आपको अपना लॉस भी डिसाइड करके रखना है। आप डिसाइड करिए कि इतना लॉस हो जाएगा स्ट्रेटेजी में तो मैं बाहर हो जाऊंगा, तो जितना आपको प्रॉफिट मिल रहा है एटलीस्ट उतना लॉस लेकर के अगर आप मार्केट में बाहर हो जाते हैं तब भी आपकी विन होने की मतलब एक हायर प्रोबेबिलिटी रहती है कि आप पैसे शायद मार्केट में बना जाओ, ठीक है। तो एक काम करते हैं, सिनेरियो लेते हैं इलेक्शन वाले दिन से पहले वाला। तो उसमें देखिए क्या होगा, हाँ देखिए जून में रिजल्ट आए थे, मई एंड की आखिरी एक्सपायरी तीस तारीख को हुई थी, तो इकतीस तारीख को हम ये iron condor बनाएंगे। हमेशा देखिए क्या होगा मार्केट के अंदर, अगर कोई ब्लैक स्वैन इवेंट आता है तो ब्लैक स्वैन इवेंट में क्या होगा, प्रीमियम एकदम इंक्रीज होंगे और आपने प्ले करा होगा लोअर प्रीमियम पर, तो आप उतने अच्छे से चीज़ें मैनेज नहीं कर पाओगे। लेकिन ये जो इलेक्शन के रिजल्ट होते हैं, जो पहले से डिसाइडेड रिजल्ट है, उसमें आपको एडवांटेज ये मिलता है कि प्रीमियम ऑलरेडी बढ़ चुके होते हैं, क्योंकि वॉलेटिलिटी मार्केट को पता है कि बढ़ेगी, तो उसका एडवांटेज आपको पहले ही मिल जाता है। तो हम अगर यहाँ पर देखें तो इकतीस मई को हम ये सोच रहे हैं कि स्ट्रेटजी बनाएंगे। पहली बात, कोई ऐसा कोई बड़ा इवेंट हो तो iron condor वगैरह बनाना ही नहीं चाहिए, पहली बात तो अवॉइड करिए आप उस मंथ को, कोई बड़ा इवेंट अगर आ रहा है। लेकिन फिर भी हम मान लेते हैं कि एक इवेंट था और वो हमने प्ले कर लिया, तो 27 जून यानी अगले महीने की जो आखिरी एक्सपायरी है, सबसे पहले हम बारह सौ बारह सौ पॉइंट के हिसाब से एक बनाते हैं। तो मार्केट चल रहा है, स्पॉट प्राइस है बाईस हज़ार पाँच सौ, तो तेईस हज़ार सात सौ वाली एक ऊपर की कॉल शॉर्ट करते हैं। तो तेईस हज़ार सात सौ वाली आ रही है एक सौ इक्यासी रुपये की, वन एटी वन। देखिए कितनी ज़्यादा प्रीमियम आ रहा है इसका, वो इसीलिए आ रहा है क्योंकि मार्केट को पता है कि मार्केट वॉलेटाइल्ड होगा, और मैक्स प्रॉफिट देखिए नौ परसेंट आ रहा है, तो हैवी वॉलेटिलिटी की वजह से ये ऑप्शन के प्राइसेस बढ़ गए हैं। उसके बाद इक्कीस हज़ार वाली देखते हैं, इक्कीस हज़ार दो सौ तीन सौ वाली कितने की आ रही है, तो इक्कीस हज़ार तीन सौ वाली वन फिफ्टी एट की आ रही है, बारह सौ पॉइंट नीचे, इसको भी बाय कर लेते हैं।
ओ सॉरी, शॉर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा बन गया, एक स्ट्रैटेजी बन गई। अब प्रोटेक्शन लेनी है हमें, तो प्रोटेक्शन कैसे लेंगे, एक इक्कीस हज़ार तीन सौ की लेंगे और उसके बाद ऊपर वाले लेंगे। तो इक्कीस हज़ार तीन सौ की पहले प्रोटेक्शन ले लेते हैं, देखते हैं कितना प्रीमियम आ रहा है। तो देखिए इक्कीस हज़ार तीन सौ का जो प्रीमियम है ये थोड़ा सा प्रीमियम कैलकुलेट गलत तरीके से कर रहा है, तो मैं इक्कीस हज़ार चार सौ वाला प्रीमियम यहाँ सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि प्रीमियम गलत कैलकुलेट कर रहा है ये। चलिए, और तेईस हज़ार सात सौ वाला एटी सेवन का, ठीक है। ये दोस्तों दो प्रोटेक्शन हमने ले ली। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये स्ट्रैटेजी बन गई। अब इसको दोस्तों एक बार प्ले करते हैं। तो मैं नेट क्रेडिट आपके पास आना है तीन हज़ार आठ सौ के आसपास, मैक्सिमम लॉस इतना हो सकता है, ठीक है। तो तीन हज़ार आठ सौ नेट क्रेडिट आना है। एक दिन आगे बढ़ाते हैं, क्या हुआ, आप हज़ार रुपये लॉस में चले गए, ठीक है। और बढ़ाते हैं, आप चले गए आज छब्बीस सौ छब्बीस सौ चालीस आप लॉस में चले गए क्योंकि इस दिन मार्केट गिर गया था। अब यही वो वाला दिन है, इलेक्शन रिजल्ट वाला दिन है, जिस दिन मार्केट एकदम अननेसेसरी नीचे गिर गया था, है ना। तो इसको एक दिन और आगे बढ़ाते हैं। अब देखिए अभी भी आपको उतना लॉस नहीं आया था, मार्केट गिर गया था, अननेसेसरी मार्केट गिर गया था छः सात परसेंट, तब भी आपको जो नेट क्रेडिट मिलना है उससे ज़्यादा नुकसान नहीं आया, छब्बीस सौ तक ही आया। तो हमने क्या, जितना मिलना है उसके आसपास नुकसान आ जाए तो बाहर कर देंगे। चलिए अब चार सौ रुपये आप प्रॉफिट में आ गए, और बढ़ाते हैं ग्यारह सौ आप प्रॉफिट में आ गए। अब क्या है कि आपकी वीकली एक्सपायरी ख़त्म हो गई, जो आपने ली थी वो ख़त्म हो गई। तो वो ख़त्म हो गई तो एक काम करते हैं, इन दोनों को हटा देते हैं, भाई तुम्हारा काम हो गया, तुम टाटा बाय बाय करो, और हम एक काम करते हैं अगली वाली, अगले वीक वाली प्रोटेक्शन लेते हैं। तो सबसे पहले इक्कीस तीन सौ वाली देखते हैं कितने की आ रही है। तो ये अब आठ रुपये की आ रही है, अब ये सस्ती हो गई है, ठीक है। और देखते हैं उसके बाद कौन से हमने तेईस सात सौ वाली जो हमने शॉर्ट करी हुई है, ये देखिए सत्रह रुपये के आसपास की आ रही है, तो बाय कर ली। चलिए दो बाय हो गया। अब बढ़ाते हैं एक दिन आगे, फिर वापस मार्केट एकदम वॉलेटाइल हो गई, जिस वजह से हमें लॉस दिखाई दे रहा है। फिर देखिए चार सौ रुपये का प्रॉफिट आ रहा है, आठ सौ का प्रॉफिट आ रहा है, छः सौ का प्रॉफिट आ रहा है, हज़ार का आ रहा है। अब देखिए क्या हुआ मार्केट के अंदर। अब मार्केट में आप ये देखिए पुट ऑलमोस्ट पाँच रुपये का रह गया जो शॉर्ट करा था। अब इसको आगे एक्सटेंड करने का कोई बेनिफिट है नहीं।
तेईस हज़ार सात सौ वाली जो कॉल है वो पचासी रुपये की, इसमें प्रीमियम बचा हुआ है। लेकिन आप मार्केट को देखिए, मार्केट कितना पास में आ गया, मार्केट देखिए कितना पास आ गया। तेईस हज़ार सात सौ वाली हमने कॉल शॉर्ट करी हुई है और तेईस हज़ार चार सौ पे मार्केट ऑलरेडी आ गया, सिर्फ तीन सौ पॉइंट का ही बीच में गैप रह गया। तो इतने कम गैप के अंदर iron condor कंटिन्यू करना सही नहीं है जब आपको ऑलरेडी प्रॉफिट आ रहा है। तो यहाँ पर बेहतर क्या है भाई, हज़ार रुपये का प्रॉफिट आ रहा है जो टू पॉइंट एट परसेंट आपको आ रहा है। स्ट्रैटेजी बंद करो, प्रॉफिट लो, अगले महीने सोचेंगे। तो आपको एक छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रख के चीज़ों को बैलेंस कर सकते हैं और चीज़ें अपने दिमाग से चला सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों iron condor हम मार्केट के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अब एक चीज़ और है, काफ़ी लोग कहेंगे क्या हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं? जी हाँ, एडजस्ट भी कर सकते हैं। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ज़रूर होगा एडजस्ट करना। एडजस्ट कैसे होगा, मान लेते हैं कि मार्केट नीचे गई तो जो आपका कॉल वाला लेग है उसको बंद करके थोड़ा सा उसको आगे बढ़ा दो ताकि थोड़ा ज़्यादा प्रीमियम मिल जाए, या मार्केट ऊपर गई तो पुट वाला नीचे से उठा के थोड़ा ऊपर कर दो। तो आप ऐसे शिफ्टिंग भी कर सकते हैं, लेकिन ये शिफ्टिंग की भी एक लिमिटेशन है जो मैंने आपको बताया, आपका मैक्स लॉस वो डिसाइड होना चाहिए, वो मिल गया, चाहे कितनी एडजस्टमेंट कर ली, जो भी कर लिया, आपको अपनी स्ट्रेटेजी से बाहर निकलना पड़ेगा। तो उम्मीद है दोस्तों समझ में आ गया होगा आपको। तो ये था दोस्तों iron condor with calendar spread, यानी ये iron condor हम बना रहे हैं कैलेंडर स्प्रेड का यूज करके। दो साइड के स्प्रेड हमने बना दिए, एक कॉल का स्प्रेड बना दिया, एक पुट का स्प्रेड बना दिया और ये कैलेंडर स्प्रेड है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन मिला करके हमारा एक ऐसा iron condor तैयार होता है जो काफ़ी कम हैजिंग के साथ चलता है। तो इसके एडवांटेज भी है, इसके डिसएडवांटेज भी है, लेकिन ये कम कॉस्टिंग का होने के कारण मुझे पर्सनली बड़ा पसंद है। बाकी आपको पसंद आए ना आए वो अलग बात है। तो अगर आप इस तरीके की कोई स्ट्रेटेजी बना रहे हो तो बिल्कुल लाइव एग्जीक्यूट नहीं करना, क्योंकि चीज़ें मैनेज नहीं होती, साइकोलॉजी डेवलप्ड नहीं होती। तो साइकोलॉजी डेवलप करने के लिए बेस्ट तरीका ये है, थोड़ा सा पेपर ट्रेड कर लो, सेंसिबल के अंदर ड्राफ्ट बना सकते हो, यानी स्ट्रेटेजी बना करके उसको प्ले कर कर सकते हो वर्चुअली डेमो ट्रेडिंग के लिए, जिससे आपको पता लगेगा चीज़ें कैसे काम कर रही है। तो एक दो महीना, तीन महीना, चार महीना मैनेज कर लो स्ट्रैटेजी को, देख लो कि क्या कितना प्रॉफिट आ रहा है, कितना लॉसेस आ रहा है, क्योंकि चीज़ें समझना और उसके बाद प्रैक्टिकली करना, उन दोनों में फ़र्क होता है। फिर अपने रियल पैसे लगा के करना और ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है, क्योंकि वो साइकोलॉजी आपकी हिलाता है। जब आपके रियल पैसे लॉस में जा रहे होते हैं या प्रॉफिट में जा रहे होते हैं, दोनों तरह में आपकी साइकोलॉजी हिलती है। तो वो चीज़ें मैनेज करना दोस्तों बड़ा ज़रूरी है। तो प्रैक्टिस करेंगे, चीज़ें करेंगे तो आ जाएगी। मार्केट के अंदर पैसा सिर्फ रिस्क मैनेजमेंट से बनता है, रिस्क मैनेज करना है। जब मार्केट आपसे लेने पर आई ना, तो एक फुल स्टॉप लगाना ज़रूरी होता है, भाई इससे ज़्यादा नहीं दे सकते, इतना ही देंगे, और वो लगा पाओगे तो ही दोस्तों मार्केट में पैसा कमा पाओगे। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, और बाकी यहाँ तक आपने वीडियो देखी है तो आपके लिए फ्री गिफ्ट ये है कि अगर आप इंट्राडे Trading सीखना चाहते हैं, मैंने आपको स्कैल्पिंग दिखाई, साथ में एक दो स्ट्रैटेजी और है जो हम प्ले करते हैं मार्केट के अंदर सिस्टमेटिक option selling के थ्रू, तो वो दोस्तों आप सीखना चाहते हैं या इक्विटी कैश में इंट्राडे Trading सीखना चाहते हैं तो इसका एक कोर्स हमने लॉन्च करा है जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो थोड़ी सी मेहनत आपको ये करनी है दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना है और एक गूगल फॉर्म हमने दिया है डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में, उस पर क्लिक करके अपनी डिटेल फिल कर दीजिए। हम आपको ईमेल के थ्रू दो से तीन दिन में फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स भिजवा देंगे। उसको आप देख करके चीज़ें सीख सकते हैं कि मार्केट में क्या रिस्क होता है, रिस्क कैसे मैनेज करना होता है, क्या हम एक्सपेक्टेशन रखे प्रॉफिट आ सकता है, क्या एक्सपेक्टेशन हम रखे इतना लॉस मार्केट में आ सकता है। तो वो सारी चीज़ दोस्तों इस कोर्स के अंदर सिखाई गई है। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।